नमस्कार दोस्तों, मैं हूं बिट्टू कुमार और मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, एक बड़ी खबर, एक बड़ी अपडेट आ रही है सातवें चरण को लेकर कि शिक्षक भर्ती प्रक्रिया से, यानी कि सातवें चरण की जो शिक्षक भर्ती प्रक्रिया होगी उससे मुखिया, प्रमुख और मेयर जैसे जनप्रतिनिधि बाहर होंगे। ये दो बड़े बदलाव किए गए हैं। उद्देश्य भर्ती प्रक्रिया में पारदर्शिता लाना। बदलाव क्या क्या है यहाँ पे दिया हुआ है। ऑनलाइन लिए जाएंगे आवेदन, अलग अलग नियोजन इकाइयों में आवेदन देने से मिलेगी निजात। तो पूरा डिटेल इस वीडियो में आपको हम समझाने वाले हैं, बताने वाले हैं, क्योंकि दैनिक भास्कर के तरफ से इस न्यूज़ को प्रकाशित किया गया है। क्योंकि जब तक मुखिया, प्रमुख, मेयर जैसे लोग प्रतिनिधि रहते हैं तो शिक्षक बहाली में धांधली होती है, लेकिन वो कम चांस है। जब ये लोग बाहर हो जाएंगे तो थोड़ा सा चांस कम है। ऐसे कर्मचारी भी लोग करते हैं, लेकिन थोड़ा सा उनके ऊपर दबाव रहता है, इसलिए वो उतना नहीं कर पाते हैं। लेकिन सारा का सारा खेल सबका मिला हुआ रहता है। तो चलिए इस खबर को विस्तार से देखते हैं। उससे पहले अगर आप मेरे YouTube चैनल पर नए आए हैं और अभी तक आपने मेरा YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे YouTube चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन कर लीजिए प्रेस, ताकि बिहार शिक्षक नियोजन से रिलेटेड कोई भी बड़ी खबर, बड़ी अपडेट आए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे और इस वीडियो से वीडियो का आप लाभ उठा सकें। देख सकते हैं सितंबर में होने वाली सातवें चरण की भर्ती से होगी नई व्यवस्था लागू। तो चलिए खबर को विस्तार से देखते हैं। ये खबर पंकज कुमार सिंह के तरफ से प्रकाशित किया गया और पटना से छप के आ रही है। बिहार में शिक्षक नियोजन की नियमावली बदलेगी, आवेदन लेने और चयन दोनों ही प्रक्रिया में बदलाव होगा। अब चयन प्रक्रिया में स्थानीय जनप्रतिनिधियों, मुखिया, प्रमुख, जिला परिषद अध्यक्ष, मेयर, मुख्य पार्षद आदि की कोई भूमिका नहीं होगी। शिक्षा विभाग अब शिक्षक भर्ती बोर्ड के माध्यम से शिक्षकों की बहाली के प्रस्ताव को अंतिम रूप दे रहा है। इसके तहत आवेदन भी अब हर नियोजन इकाई में देने के बजाय सेंट्रलाइज व्यवस्था होगी। सबसे बड़ी बात यह है कि इन बदलावों को शिक्षा विभाग हाई स्कूलों में जल्द ही शुरू होने वाली सातवें चरण की शिक्षक बहाली से ही लागू करने की तैयारी कर रहा है। इसके लिए सबसे पहले उच्च व उच्चतर माध्यमिक शिक्षक बहाली नियमावली 2020 में संशोधन किया जाएगा। वर्तमान में अलग अलग नियोजन इकाई के माध्यम से मेधा सूची और चयन की प्रक्रिया पूरी की जाती है। इससे कई बार योग्य अभ्यर्थी भी चयन से वंचित रह जाते हैं और सीटें खाली रह जाती हैं।
यहाँ पे देख सकते हैं, पहला है नियुक्ता पंचायती राज और नगर निकाय के ही होंगे, लेकिन मुखिया, प्रमुख, जिला परिषद अध्यक्ष, नगर परिषद अध्यक्ष, महापौर जैसे निर्वाचित जनप्रतिनिधि भर्ती प्रक्रिया से अलग हो जाएंगे। लाभ आरोप लग लगते हैं आरोप लगते रहे हैं कि जनप्रतिनिधियों के द्वारा बहाली में पारदर्शिता नहीं बरती जाती, गड़बड़ी के आरोप भी लगते रहे हैं। प्रस्तावित बदलाव से इसमें सुधार संभव है। दूसरा है कि अभ्यर्थियों को अलग अलग नियोजन इकाइयों के बदले एक ही आवेदन करना होगा, वो भी ऑनलाइन। लाभ एक एक अभ्यर्थी को सैकड़ों आवेदन देने की आपाधापी नहीं रहेगी। केंद्रीकृत तरीके से चयन होने से पद रिक्त रहने की संभावना भी घटेगी। अभी की व्यवस्था में अभ्यर्थी रहते हुए भी पद रिक्त रह जाते हैं। हाल में नब्बे हज़ार सात सौ बासठ प्राथमिक शिक्षक के पद पर अड़तालीस हज़ार से अधिक रिक्त रह गए हैं। अभी पंचायत नियोजन इकाई में मुखिया अध्यक्ष और सबसे बड़े वार्ड के वार्ड सदस्य मेंबर होते हैं। प्रखंड स्तर की नियोजन इकाई के अध्यक्ष प्रखंड प्रमुख होते हैं और यही एकमात्र जनप्रतिनिधि भी हैं। जिला स्तरीय नियोजन इकाई में अध्यक्ष की भूमिका जिला परिषद अध्यक्ष की होती है। यहाँ देख सकते हैं कि सितंबर में होने वाले सातवें चरण की भर्ती से होगी नई व्यवस्था। ऐसे सरकार की तरफ से बोला गया है कि जुलाई के लास्ट या अगस्त के फर्स्ट वीक में नोटिफिकेशन आ जाएगा। सातवें चरण में हाई स्कूल में लगभग एक लाख शिक्षकों की बहाली प्रक्रिया सितंबर में शुरू होगी। अभी विभाग ने माध्यमिक शिक्षक के चालीस हज़ार छः सौ पैंसठ पद, उच्च माध्यमिक शिक्षक के सैंतालीस हज़ार आठ सौ छियानवे पद और कंप्यूटर शिक्षक के एक हज़ार पद रिक्त को चिन्हित किया है। छठे चरण के तहत सैंतीस बत्तीस हज़ार सात सौ चौदह शिक्षकों की बहाली प्रक्रिया चल रही है, जो जुलाई में पूरी हो जाएगी। माना जा रहा है कि बत्तीस हज़ार सात सौ चौदह शिक्षकों के पद में दो तिहाई पद रिक्त रह जाएंगे। छठे चरण में जो पद रिक्त रह जाएंगे उसे सातवें चरण में शामिल कर दिया जाएगा। ऐसे में कुल रिक्तियां एक लाख से अधिक हो जाएंगी। सातवें चरण में बहाली के लिए अभ्यर्थियों से केंद्रीकृत सेंट्रलाइज तरीके से ऑनलाइन आवेदन लिए जाएंगे। किस नियोजन इकाई में शिक्षक बनना चाहते हैं इसका ऑप्शन मांगा जाएगा। उच्च माध्यमिक के पचास प्रतिशत सीटें पूर्णति से भरे जाएंगे। तो ये माध्यमिक और उच्च माध्यमिक के एक लाख है, अस्सी हज़ार आपको प्राइमरी को देखने को मिल जाएगा। तो टोटल बात करें तो एक लाख अस्सी हज़ार की सीटों पे बहाली होने की संभावना है सातवें चरण को लेकर। तो ये पूरा अपडेट हमने दिया दोस्तों। इसी तरह का और भी कुछ अपडेट आता है तो वो अपडेट भी हम आपको जरूर देंगे। फिलहाल ये वीडियो आपको कैसा लगी आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं और ऐसे ही वीडियो न्यूज़ पाने के लिए आप हमारे चैनल पर बने रहें। फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।